हाई फ्रेंड्स में अनुक मास ब्लूम हम किचन में आपका स्वागत करती हूं और मेरे फ्रेंड्स कैसे आप सब आप सब अच्छे होंगे चलिए आज में सूजी का डोकला आपके साथ सेर करने वाली हूं तो उसके लिए सबसे पहले मुझे एक बाउल लेना हूं उसमें मैंने एक बाउल सूजी एक बाउल दही आप इसको पानी से अच्छे से फेट कर रख देंगे इसका जो बैटर है वो मुझे ना ज़्यादा थीक बनाना है ना ज़्यादा पतला देखी फ्रेंड्स मैंने जैसे रखा है ऐसे ही रखिएगा यह देखी फ्रेंड्स नहीं ज़्यादा थीक है ना ज़्यादा पतला है अभी इसको रेश्ट करने के लिए 10 मिनट छोड़ द अब एक बावल में मैं अच्छे से तेल डालके ग्रीस कर लूँगी अच्छे प्रेंड्स दस मिनट बाद मेरी सूजी फूल के तयार हैं अब इसमें अपने टेस्ट के कॉर्डिंग नमक डालेंग डालिए नमक चीनी ऑप्सनल है आप इसके भी कर सकते हो इनो फ्रूट फ्रूट सॉर्ट मैंने इनो यूज किया है थोड़ा सा पानी डालके फ्रेंड्स यहाँ पे एक चीज़ धियान रखनी है आपको बेटर बहुत ज्यादा इनो डालने के बाद चलाना नहीं है वरना सारी इसकी ए दोखला है वो फूलर पूलेगा नहीं चले फ्रेंड्स इसको अभी इस्टीम करने के लिए रख देते हैं हुआ है कि 20 मिनट के लिए रख देंगे इसको 20 मिनट बाद खोल के चेक करेंगे यह देखिए फ्रेंड्स मेरा जोकला बनके रडिए चलीए चेक करते हैं देखिए फ्रेंड्स एक्तम साफ मतलब दोकला मेरा राइडी है अब इसको निकाल लेते हैं तड़का त्यार करते हैं दोकले के लिए तड़के में सबसे पहले तेल डालूँगे वाइट तिल वाइट तिल चटकने लगेंगे फिक ग्रीन चिली और करी पत्ता डालके करी पत्ता होने के बाद थोड़ी सी हींग डालके ये मेरा तड़का तयार हो गया अब इसको दोकले के ऊपर तड़का में डाल दूँगे ये देखिए फ्रेंड्स चलिए डोकला कट करके दिखाती हूँ ए फ्रेंड्स ये मेरा डोकला ये देखिए कितना अच्छा कितना सौफ बन के तयार हुआ है तो फ्रेंड्स आप इसको बनाईएगे जरूर आपको पसंद आएगा सुबा नाष्टे में जब दिल करे तब किखा ये फिर मिलते हैं तब तक के लिए बाब बाई लव यू